आपको ये जानकर हैरानी होगी कि गॉल ब्रेडर कैंसर जो होता है स्टार्टिंग के काफी सालों तक हो सकता है कि सिंटोमेटिक ना रहे क्योंकि बहुत साइब लोगों को गॉल स्टोन्स होते हैं और उनमें से सिर्फ लेस देन वन पसन लोगों के अंदर ही इसके कैंसर बनने के संभावना होती है तो ऐसे लोगों में गैस्ट्राइटिस, गैस बनना, पेट में अफारा आना, भूख कम लगना, बार-बार उल्टी होना ऐसे लक्षन हो सकते हैं, जो कि गॉल स्टोन्स डिजीज से सिमिलर है तो बहुत सारे लोगों के अंदर इसको डियाग्नोस करना मुश्किल होता है कि क्या ये कैंसर हो गया है या इसमें सिर्फ गॉल स्टोन्स डिजीज है